दोस्तों, आज के इस वीडियो के अंदर हम आप सभी के साथ में अपनी class 7 की साइंस को स्टार्ट करेंगे और आज हम डिस्कस करने वाले हैं हमारे चैप्टर नंबर 1 को, जो कि है nutrition in plant. अब हमने अपनी class6 के अंदर भी स्टडी किया था हमारे प्लांट से रिलेटेड चैप्टर्स को, लेकिन हमारे सेवन्थ क्लास के अंदर भी यही चैप्टर्स आते हैं, अब कुछ एडवांस लेवल के आएंगे। तो चलो फटाफट से स्टार्ट करते हैं अपने चैप्टर की रीडिंग को और बताते हैं आप सभी को। यहाँ पे आप सभी को बोलता है in class6 you have learn that food is essential for all living organisms. यहाँ पे बोलते हैं कि अपने सिक्स क्लास के अंदर आप सभी ने स्टडी किया था कि जो हमारा फूड होता है, खाना होता है, वो हम सभी के लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट रहता है। You also learned that carbohydrate, protein, fat, vitamin and minerals are component of food. और आपने इस बात को भी जाना था कि जो आपके कार्बोहाइड्रेट होते हैं, प्रोटीन होती हैं, फैट होती हैं, विटामिन होते हैं, मिनरल्स होते हैं, ये सभी आपके फूड के कंपोनेंट्स रहते हैं। These components of food are called the nutrients and are necessary for our body. और यहाँ पे बोलते हैं कि जो ये सभी कंपोनेंट्स होते हैं इन सभी को हम न्यूट्रिएंट्स बोलते हैं और ये हमारी बॉडी के लिए सबसे ज़्यादा यहाँ पे इम्पोर्टेंट रहते हैं। All living organisms require food. Plants can synthesize their food themselves, but animals including human cannot. यहाँ पे बोलते हैं कि भाई जो भी हमारे लिविंग ऑर्गेनिजम्स होते हैं सभी को फूड की ज़रूरत होती है अपनी लाइफ को जीने के लिए। और यहाँ पे बताते हैं कि जो हमारे प्लांट्स होते हैं वो ज़्यादातर वो अपना खुद से खाना बना लेते हैं, जबकि जो ह्यूमन बींग्स होती हैं वो खुद से नहीं बना पाती। They get it from plants और एनिमल्स that eat plants. यहाँ पे कहते हैं कि वो क्या करते हैं, वो अपना खाना या तो क्या करते हैं प्लांट से लेते हैं या फिर उन जानवरों से लेते हैं जो कि प्लांट खाते हैं। ठीक है, आगे बोलता है thus animals and plants are directly और इनडायरेक्टली डिपेंड ऑन प्लांट्स। यहाँ पे कहता है कि इससे हम कह सकते हैं कि जो हमारे ह्यूमन बींग्स हैं यानी कि हम लोग हैं और साथ में जो हमारे जानवर हैं वो हमारे डायरेक्टली या फिर इनडायरेक्टली हमारे प्लांट्स के ऊपर ही क्या करते हैं, डिपेंड करते हैं। अब आगे बोजो आप सभी को बोलता है, Bojo wants to know how plants prepare their own food. Bojo आपसे इस बात को जानना चाहता है कि जो प्लांट्स हैं वो अपना खाना खुद से कैसे बनाते हैं। बाकी इस प्रोसेस को मैंने आपको सिक्स क्लास के अंदर भी समझाया था, अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा सिक्स क्लास को तो जाके ज़रूर देखिए। बाकी यहाँ पे भी आपको कुछ बातें बताएगा, तो चलो अब आगे बात करते हैं और इस बात को यहाँ पे समझते हैं। अब यहाँ पे बोलता है plants are the only organisms that can prepare food for themselves by using the water, carbon dioxide and minerals. कहता है कि जो हमारे प्लांट है ना वो अकेले एक ऐसे ऑर्गेनिज्म है जो कि आपके वाटर की हेल्प से, कार्बन डाइऑक्साइड की हेल्प से और मिनरल्स की हेल्प से जो कि हमारे सॉइल के अंदर होते हैं अपना खाना बना लेते हैं।
The raw materials are present in their surrounding, जो कि ये क्या होता है, कच्चा पदार्थ होता है, हमारे प्लांट के सराउंडिंग में प्रेजेंट होता है। The nutrients enable living organisms to build their bodies, to grow, to repair damage part of their bodies and provide the energy to carry out life processes. अब यहाँ पे आप सभी को कहता है कि जो हमारे न्यूट्रिएंट्स होते हैं वो क्या करते हैं, वो हमारी बॉडी को ताकत देते हैं उसके रोज़ के काम को करने के लिए, और अगर हमें कोई इंजरी वगैरह हो जाती है तो उसको ठीक करने में भी हमारे यहाँ पे हेल्प करते हैं। अब आगे आपको बताता है nutrition की डेफिनेशन। बोलता है is the mode of taking food by an organisms and it and its utilization by the body. Nutrition आपकी क्या चीज़ होती है कि भाई आप कौन से तरीके से अपने फूड को ले रहे हो और जो आपकी बॉडी है किस तरीके से उसको यहाँ पे यूटिलाइज कर रही है। The mode of nutrition in which organisms make food themselves from simple substance is called the autotrophic. यहाँ पे बोलते हैं कि जिसके अंदर जो आपके जैसे प्लांट हो गए या आपके जो ऑर्गेनिज्म रहते हैं वो अपना खाना खुद से बनाते हैं अपने सराउंडिंग से, तो उनको हम क्या बोलते हैं, ऑटोट्रोफिक बोलते हैं। ऑटो का मतलब होता है खुद से और ट्रॉफिक का मतलब होता है नरिशमेंट, यानी कि अपना पालन पोषण खुद से करना। Nutrition therefore plants are called autotrophs, और इसी वजह से हम जो हमारे प्लांट्स होते हैं उनको ऑटोट्रोफ्स बोलते हैं, क्योंकि जो अपना खाना ये खुद से बना लेते हैं। आगे बात आती है animals and most other organisms take in food prepare by plants. कहते हैं कि जो आपके जानवर होते हैं या फिर बहुत सारे ऑर्गेनिजम्स होते हैं वो प्लांट से क्या करते हैं, अपने खाने को लेती हैं। They are called the heterotrophs, और इसी वजह से उनको हम क्या बोलते हैं, हेटेरोट्रोफ्स बोलते हैं। अब हेटेरो का मतलब क्या होता है, अदर, और ट्रोप्स का मतलब आपको मैंने बताया था कि नरिशमेंट, यानी कि वो अपने नरिशमेंट के लिए, अपने जीवन के लिए दूसरों के ऊपर डिपेंड करती हैं। अब यहाँ पे पहेली बोलती है, Paheli wants to know why our body can not make food from carbon dioxide, water and minerals like plant do. ये कहती है कि जैसे प्लांट अपना खाना खुद से बना लेते हैं कार्बन डाइऑक्साइड, पानी और मिनरल की हेल्प से, हम क्यों नहीं बना पाते। तो इसका आंसर आप सोचो और कमेंट करके यार मेरे को ज़रूर बताओ। अब चलो आगे बात करते हैं। आगे कहता है now we may ask where the food factories of plant are located. अब आपके माइंड में ये क्वेश्चन भी आया होगा कि भाई प्लांट के अंदर किस पार्ट के अंदर खाना बनता है और जो प्लांट की फूड फैक्ट्री है वो कहाँ पे है। Whether food is made in all part of the plant और ओनली इन सर्टेन पार्ट्स। अब आपके माइंड में एक सेकंड क्वेश्चन ये भी आया होगा कि जो भाई हमारा खाना बनता है वो प्लांट के सभी पार्ट्स के अंदर बनता है या फिर किसी एक स्पेसिफिक पार्ट के अंदर बनता है। How do plants obtain the raw material. और यहाँ पे जो आपके प्लांट होते हैं वो अपने कच्चे पदार्थ जैसे कि पानी, कार्बन डाइऑक्साइड और आपकी जो मिनरल्स हैं उनको कैसे ले पाते हैं। अब इस बात को आगे बताता है how do they transport them to the food factories of the plant. और फाइनली उनको लेने के बाद जो उनकी फूड फैक्ट्री होती है जहाँ पे उनका खाना बनता है वहाँ तक उसको वो कैसे पहुँचा पाते हैं। तो ऐसे कुछ क्वेश्चंस आपके माइंड में अब उठ रहे होंगे, तो चलो उनका आंसर आपको यहाँ पे देते हैं। फटाफट से स्टार्ट करते हैं हमारे नेक्स्ट टॉपिक को जो कि है फोटोसिंथेसिस।
Is food making process in plant. तो चलो इस पैराग्राफ को अब आपको एक्सप्लेन करते हैं। अब बोलता है leaves are the food factory of plant. जो आपके पत्ते होते हैं ना, वो आपके प्लांट की क्या होती है, फूड फैक्ट्री होती है और ज़्यादातर खाना आपका वहीं बनता है। Therefore all the raw materials must reach the leaf. और इसी वजह से जो भी आपका कच्चा पदार्थ होता है, जैसे कि मानो आपके यहाँ पे वाटर हो गया, कार्बन डाइऑक्साइड, मिनरल्स, इन सभी का पत्तों तक पहुँचना बहुत ज़रूरी होता है। Water and minerals present in the soil are absorbed by the roots and transport to the leaves. अब यहाँ पे कहता है कि जो भी मिनरल्स आपकी मिट्टी के अंदर प्रेजेंट होती हैं, जो आपका प्लांट क्या करता है, उसको अपनी जो जड़ होती हैं उनकी हेल्प से यहाँ से लेता है मिट्टी से और इसको ऊपर पहुँचा देता है आपके पत्तों तक, ठीक है। Carbon dioxide from air is taken in through the tiny pores present in the surface of the leaves. और जो आपके पत्ते होते हैं इनके अंदर छोटे-छोटे आपके ऐसे छेद टाइप से होते हैं बिल्कुल, और ये क्या करते हैं आपकी एटमॉस्फेयर से कार्बन डाइऑक्साइड को यहाँ पे ले लेती हैं। अब आगे आप सभी को बोलते हैं these pores are surrounded by the guard cell, such pores are called the stomata. अब कहते हैं कि जो आपके ये पोर होते हैं जो कार्बन डाइऑक्साइड को लेते हैं, ये इनके साइड में आपकी गार्ड सेल्स होती हैं और इस पूरे को हम क्या कहते हैं आपका स्टोमेटा। जो बीच वाला पार्ट है ये स्टोमेटा हो जाता है और ये हो जाती हैं आपकी गार्ड सेल यहाँ पे, ठीक है। चलो अब आगे बात करते हैं। आगे आपको बताता है सेल के बारे में। अब सेल की डेफिनेशन आपको कुछ इस टाइप से देता है और कहता है you have seen that buildings are made of bricks. आपने देखा होगा कि जो आपके घर हैं और बड़ी-बड़ी बिल्डिंग्स हैं वो आपकी ईंटों से मिलके बनी हुई हैं। Similarly the body of living organisms are made of tiny unit called cell. और इसी तरीके से जो हम सभी ह्यूमन बीइंग्स हैं, हमारे और भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं, उन सभी की बॉडी हमारी किससे बनी हुई है, सेल से बनी हुई है। जैसे कि घर हमारा ईंटों से बनता है और ये हमारी सबसे छोटी यूनिट भी होती है, ठीक है। अब आगे कहता है cell can be seen only under the microscope. और जो हमारा सेल है उसको सिर्फ हम माइक्रोस्कोप के अंदर से ही देख सकते हैं। Some organisms are made of only one cell. और कहता है कि बहुत सारे आपके ऐसे ऑर्गेनिजम्स भी होते हैं जो सिर्फ एक ही सेल से मिलके बने होते हैं। The cell is enclosed by a tiny outer boundary called cell membrane. यहाँ पे कहते हैं कि जो आपका ये सेल होता है ना, इसके साइड में आपकी एक छोटी सी मेम्ब्रेन होती है, मतलब कि जो कवर करके रखती है वो क्या होती है, आपकी सेल मेम्ब्रेन होती है। Most cell have distinct certainly located spherical structure called the nucleus. और कहता है कि जो आपका सेल होता है उसके बीच में कुछ ऐसा आपका राउंड राउंड स्फेरिकल स्ट्रक्चर होता है, वो क्या होता है, आपका न्यूक्लियस होता है। अब आगे बताते हैं the nucleus is surrounded by a jelly like substance called the cytoplasm. और जो आपका न्यूक्लियस होता है और आपकी सेल मेम्ब्रेन होती है, इसके बीच में ये आपका जेली लाइक सब्सटेंस होता है, इसको हम क्या बोलते हैं यहाँ पे, साइटोप्लाज्म, ठीक है।
अब आपको यहाँ पे सेल का भी थोड़ा बहुत ओवरव्यू मिल चुका होगा, तो चलो अब इसी के साथ हम आगे बात करते हैं और आगे समझते हैं। आगे बोजो बोलता है, Boojho wants to know how water and minerals absorb by the roots reach the leaves. Boojho यहाँ पे कहते हैं कि जो भी आपका जो जड़ें होती हैं पानी और मिनरल्स को लेती हैं तो वो पत्तों तक इसको कैसे पहुँचा पाती हैं। यहाँ पे इसका आंसर देते हैं और बोलते हैं water and minerals are transported to the leaves by the vessels which runs like pipes throughout the root. अब आपको यहाँ पे कहते हैं कि आपका जो पानी होता है वो वेसल्स की हेल्प से ऊपर जा पाता है। अब यहाँ पे ये आपका कैसे, अगर आपने पाइप देखी हो घर पे तो पाइप की तरह काम करता है और वहाँ से आपके मिनरल्स पानी को लेके ऊपर पहुँचा देता है जड़ों तक। और जो आपकी ऐसी पाइप होती हैं ये आपकी यहाँ पे टहनियों से होती हुई आपकी, फिर उसके बाद ब्रांचेस से होती हुई पत्तों तक पहुँच जाती हैं। They form a continuous path और passes for nutrients to reach the leaf. ये एक बहुत अच्छा रास्ता बना देती हैं आपकी लीफ तक, आपके पत्तों तक, आपके न्यूट्रिएंट्स को यहाँ पे पहुँचाने के लिए। You will learn about transport of material in plant in chapter number 11। और इसके बारे में आप ज़्यादातर अपने चैप्टर नंबर 11 के अंदर जानने वाले हैं अपनी क्लास 7 की, तो थोड़ा वेट करिए, उसकी वीडियो भी आप सभी को ज़रूर मिलेगी। अब आगे पहेली बोलती है, to wants to know what is so special about the leaves that they can synthesize food but other parts of the plant can not. कहती है कि जो आपके पत्ते हैं उनमें ऐसी क्या खास बात है कि वो अपना खाना खुद से बना लेते हैं और जो प्लांट्स के बाकी पार्ट जैसे उसका तना हो गया, उसकी टहनियाँ हो गई, वो नहीं बना पाती। The leaves have a green pigment called the chlorophyll. अब इसका आंसर यहाँ पे देता है कि जो आपके पत्ते होते हैं ना, उनके पास एक ग्रीन पिगमेंट होता है जिसका नाम क्या है, क्लोरोफिल है, और इसी की हेल्प से वो अपने फूड को यहाँ पे बना पाते हैं। It helps leaf to capture the energy of the sunlight. ये पत्तों की हेल्प करता है सनलाइट को कैप्चर करने में, हमारे सूरज की रोशनी को यहाँ पे कैप्चर करने में। This energy is use to synthesis prepare food from carbon dioxide and water. और यही हमारी हेल्प करती है कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर से प्लांट का फूड बनाने में। Since the synthesis of food occur in the presence of sunlight it called the photosynthesis. और यहाँ पे कहता है कि सूरज की रोशनी में आपकी जो ये प्रोसेस होती है खाना बनाने की प्लांट के अंदर, इसको हम क्या कहते हैं, फोटोसिंथेसिस बोलते हैं। अब फोटो का मतलब यहाँ पे क्या होता है, लाइट, और सिंथेसिस का मतलब क्या करना होता है आपका, कंबाइन करना होता है, यानी कि लाइट को कंबाइन करके हमारे कार्बन डाइऑक्साइड भी लेके पानी भी लेके प्लांट्स अपना फूड बना लेती हैं। So we find that the chlorophyll, sunlight, carbon dioxide and water are necessary to carry out the process of photosynthesis. इससे हमें ये बात समझ में आती है कि जो हमारी सूरज की रोशनी है, हमारी कार्बन डाइऑक्साइड है, हमारा पानी है, बहुत ज़रूरी होते हैं। किसके लिए ज़रूरी होते हैं? हमारे प्लांट के फूड को बनाने के लिए। It is unique process on the earth. The solar is captured by the leaves and stored in the plant in the form of food. और आप देखो कि कितनी यूनिक प्रोसेस हमारी अर्थ के ऊपर काम करती है। बेसिकली करती क्या है ये, कि जो सूरज की रोशनी होती है उसको कैप्चर कर लेती है और अपना फूड बना लेती है। Thus sun is the ultimate source of energy for all living organisms. और इसी वजह से हम कह सकते हैं कि जो सूरज है वो हम सभी लिविंग बींग्स के लिए, हम सभी ऑर्गेनिजम्स के लिए क्या है, एक अल्टीमेट सोर्स ऑफ एनर्जी, यानी कि उसी के पास से हमें क्या मिलती है, एनर्जी मिलती है, ताकत मिलती है। अब चलो आगे बात करते हैं फटाफट से। अब बोलता है in the absence of photosynthesis there would be no any food. यहाँ पे कहता है अगर आपकी फोटोसिंथेसिस प्रोसेस नहीं हो पाएगी तो यहाँ पे कोई भी खाने के लिए हमारे पास चीज़ नहीं होगी। The survival of almost all living organisms directly और indirectly depend upon the food made by the plant. अब यहाँ पे कहते हैं कि जो हमारे सभी लिविंग ऑर्गेनिजम्स होते हैं सभी का जीवन डायरेक्टली बोलो आप या इनडायरेक्टली बोलो, हमारे किसके ऊपर डिपेंड करता है, प्लांट्स के ऊपर ही डिपेंड करता है, ठीक है। अब चलो देखते हैं आगे हमें क्या बोलता है। आगे बोलता है beside oxygen is which is essential for the survival of all living organisms is produced during the photosynthesis. और जो हमारी ऑक्सीजन गैस है जिसकी हम सभी को ज़रूरत होती है लिविंग ऑर्गेनिजम्स को ज़िंदा रहने के लिए, वो भी हमारी फोटोसिंथेसिस प्रोसेस के ज़रिए ही प्रोड्यूस की जाती है। In the absence of photosynthesis life would be impossible on the earth. अब यहाँ पे कहता है कि अगर आपकी फोटोसिंथेसिस प्रोसेस नहीं होगी तो जो हमारी ज़िंदगी हमारी अर्थ के ऊपर है वो बिल्कुल इम्पॉसिबल नहीं हो जाएगी और वो बिल्कुल यहाँ पे नहीं पॉसिबल हो पाएगी। आगे कहते हैं इसके साथ beside leaves photosynthesis also take place in the other green part of the plant. अब जो पहली ने क्वेश्चन पूछा था उसका भी यहाँ पे आंसर देता है और कहते हैं कि जो आपकी फोटोसिंथेसिस प्रोसेस है ये आपके प्लांट्स के और पार्ट्स में भी वर्क कर सकती है। In the green stems and the green branches, कहता है जैसे कि आपका ग्रीन तना हो गया और ग्रीन टहनियाँ हो गई उनमें भी। The desert plants have have scale to spine like leaves to reduce loss of water by transpiration. आपने देखा होगा कि जो आपका रेगिस्तान के अंदर आपके जो कैक्टस होते हैं, कुछ ऐसे कांटों जैसे प्लांट होते हैं आपके, तो जो उसके एक पत्ते होते हैं ना वो कांटे ही होते हैं, तो वो अपनी टहनियों की मदद से क्या कर पाता है आपकी यहाँ पे अपने ट्रांसपीरेशन को कंप्लीट कर पाता है, अपने फूड को बना पाता है। By transpiration these these plants have green stems which carry out photosynthesis. और वहाँ पे जो फोटोसिंथेसिस प्रोसेस होती है खाना बनाने की, वो वर्क करती है उनकी स्टेम्स के अंदर, और ट्रांसपिरेशन प्रोसेस जो उसकी पानी का उनके अंदर से लॉस हो जाता है उसको वो कम कर देता है। जो कि जो उसके पत्ते होते हैं वो कैसे होते हैं, कांटों जैसे होते हैं। During photosynthesis, chlorophyll contains cell of leaves in the presence of sunlight use carbon dioxide and water to synthesize carbohydrates. अब यहाँ पे आप सभी को कहते हैं कि फोटोसिंथेसिस प्रोसेस के अंदर होता है क्या है कि जो आपका क्लोरोफिल होता है सेल के अंदर वो क्या करता है, आपके सनलाइट की प्रेजेंट में, कार्बन डाइऑक्साइड की प्रेजेंट में और पानी की प्रेजेंट में आपके कार्बोहाइड्रेट्स को बना देता है और साथ में ऑक्सीजन भी बना देता है। This process can be represent as an equation और इसको एक इक्वेशन की तरह आपको यहाँ पे दिखा भी रखा है। तो चलो इस इक्वेशन को भी आपको एक बार बता देते हैं। तो यहाँ पे बोलते हैं कि जो आपकी कार्बन डाइऑक्साइड है उसके साथ में अगर हम प्लस कर देते हैं आपका पानी, वाटर, उसके बाद क्या होता है कि जो अब आपकी सनलाइट है वो यहाँ पे है, उसके बाद जो आपका क्लोरोफिल है आपके पत्तों के अंदर वो यहाँ पे है। तो हमें क्या-क्या चीज़ें मिलेगी, एक तो आपका मिलेगा कार्बोहाइड्रेट्स। अब कार्बोहाइड्रेट्स क्या होता है, प्लांट्स का फूड होता है, प्लस में मिलेगी हमें ऑक्सीजन, और यही चीज़ आपको इसके अंदर यहाँ पे दिखा रखी है इक्वेशन बना के, ठीक है। तो चलो एक बार मैं इसको थोड़ा जूम करता हूँ और इस चीज़ को आपको यहाँ पे एक्सप्लेन करता हूँ। तो चलो फटाफट से करते हैं। अब यहाँ पे क्या है, सबसे पहले तो आपको पत्ता दिखाता है जो कि आपकी लीफ है जो फूड बना पाती है। अब इसको क्या करता है, आपको थोड़ा जूम करके दिखाता है आपके माइक्रोस्कोप के अंदर और बताता है कि जो ये वाले पार्ट्स होते हैं ये होता है आपका क्लोरोफिल, जो कि आपके किसमें हेल्प करता है, कार्बोहाइड्रेट और ऑक्सीजन बनाने के अंदर, और आपका ये सारा क्या है, ग्रीन पिगमेंट को भी शो कर रहा है, ठीक है। उसके बाद ये होती हैं दो आपकी गार्ड सेल, और जो बीच में होता है ना ये छोटा सा गैप आपका, ये होता है आपका स्टोमेटा, ठीक है। अब इसको यहाँ पे आपको स्टोमेटा को पूरा का पूरा दिखा रखा है कि जो आपका ये बीच में गैप होता है इसको तो हम बोलते हैं स्टोमेटा ओपनिंग, और जो साथ में आपकी ऐसे मुड़ी हुई है ये होती हैं आपकी गार्ड सेल यहाँ पे, जो कि आपके इसको प्रोटेक्ट करती हैं। और जो ये होता है ना यही आपकी कार्बन डाइऑक्साइड को यहाँ पे ले पाता है और यही आपके पानी की लॉस में भी यहाँ पे ट्रांसपिरेशन के अंदर भी हेल्प करता है। चलो अब फटाफट से आगे समझ लेते हैं। अब यहाँ पे आपको बताते हैं कि जो आपका प्लांट होता है वो कार्बन डाइऑक्साइड लेता है, यहाँ पे लाइट से एनर्जी लेता है, यहाँ पे क्लोरोफिल उसकी लीव्स के अंदर होता है, जो वाटर से क्या लेता है वो अपने मिनरल्स को ले लेता है, और फिर बाद में क्या करता है आपकी ऑक्सीजन को यहाँ पे रिलीज़ कर लेता है और अपना खाना यहाँ पे बना लेता है। अब आगे कहता है during the process oxygen is released, the presence of starch in leaves indicate the occurrence of photosynthesis, starch is also a carbohydrates. अब यहाँ पे कहते हैं कि जब आपकी ये फोटोसिंथेसिस प्रोसेस होती है तो आपकी ऑक्सीजन गैस भी प्लांट्स के अंदर से निकलती है, और साथ में जब आपके जो प्लांट्स फोटोसिंथेसिस प्रोसेस को करते हैं तो उनके अंदर क्या आ जाता है, स्टार्च आ जाता है। अब जो स्टार्च होता है वो भी आपके प्लांट्स का एक कार्बोहाइड्रेट होता है, यानी कि उनका खाना रहता है। अब आगे बोजो बोलता है, Boojho has observe some plants have deep red, violet और ब्राउन लीव्स। बोजो ने देखा कि कुछ प्लांट्स के कैसे पत्ते हैं कि भाई उनके किसी के लाल हैं, किसी के वॉयलेट हैं, किसी के भाई यहाँ पे ब्राउन हैं। He wants to know whether these leaves also carry out photosynthesis. तो वो जानना चाहता है कि क्या ये वाले पत्ते भी यहाँ पे आपकी फोटोसिंथेसिस प्रोसेस को करते हैं या फिर नहीं करते हैं। तो चलो इसका आंसर देने की यहाँ पे कोशिश करते हैं हमारी एक्टिविटी 1.1 के अंदर, ठीक है। तो चलो स्टार्ट करते हैं इसको। अब यहाँ पे बोलता है take two potted plants of same kind, keep one in dark for 72 hours and other in sunlight. यहाँ पे कहता है कि आप एक काम करो, दो अपने थोड़े घड़े वगैरह लेके आओ, उनके अंदर प्लांट लगाओ, यानी कि आप जो आपके गमले के अंदर प्लांट आते हैं ना, वो आप डायरेक्टली मार्केट से परचेज़ कर लाओ, बिल्कुल सेम प्लांट परचेज करके लाना, एक को आप अंधेरे के अंदर डार्क के अंदर रख दो, एक को सनलाइट के अंदर रख दो। आगे कहता है perform iodine test with the leaves of both the plants as you did in class six. अब यहाँ पे कहता है जैसे आपने आयोडीन टेस्ट अपने सिक्स क्लास के अंदर किया था, उसको आप यहाँ पे अगेन से करना कुछ दिनों के बाद, यानी कि सेवेंटी टू आवर्स के बाद में। अब अगर आपको आयोडीन टेस्ट यहाँ पे नहीं पता है तो जाओ class6 की यहाँ पे चैप्टर को देखो, स्टडी करो, आपको समझ में आ जाएगा। आगे कहता है record your result now, leave the pot which was earlier kept in the dark in the sunlight for three four days and perform the iodine test again on its leaves, record your observations once in your notebook. अब यहाँ पे आप सभी को यही बात बोलते हैं कि फिर आप एक काम करो, जो कि आपने डार्क के अंदर रख रखा था, यानी कि अंधेरे के अंदर रखा था अपना प्लांट, उसको अगेन से वहाँ से उठाओ और अब क्या करो, सनलाइट में रख दो तीन चार दिनों के लिए और फिर अगेन से उस पर आयोडीन टेस्ट करके आप देखो। The leaves other than green also have chlorophyll. तो इससे आपको ये बात समझ में आई कि जो आपके पत्ते अलग हैं, कि भाई जो आपके बिल्कुल ग्रीन पिगमेंट से थोड़े अलग है, यानी कि ब्राउन, रेड या वॉयलेट हैं, उनके अंदर भी आपका क्लोरोफिल यहाँ पे प्रेजेंट होता है। The large amount of red, brown and other pigment mask the green colour. Basically उनके अंदर क्या हो जाता है कि जो आपका रेड कलर का पिगमेंट है या फिर ब्राउन कलर का, वो थोड़ा ज़्यादा हो जाता है ग्रीन के कंपैरेटिव में, लेकिन ग्रीन भी वहाँ पे होता है, इसलिए उसके ऊपर क्या लग जाता है, मास्क टाइप लग जाता है और वो आपको शो नहीं करता। Photosynthesis take place in these leaves also, और जो आपकी फोटोसिंथेसिस प्रोसेस है वो इन लीव्स के अंदर भी आपकी होती है, इन पत्तों के अंदर भी ज़रूर होती है। You often see slimy green patches in the ponds और in the other stagnant water bodies. आपने देखा होगा कि जो आपकी बहुत सारी पानी की बॉडी होती है, जैसे मानो ये आपका तालाब है बहुत बड़ा, तो यहाँ पे आपकी ग्रीन ग्रीन टाइप कुछ ऐसी आ जाती है पानी के ऊपर सतह ऐसी, ठीक है, तो वो आपकी क्या होती है, they are generally formed by the growth of organisms called the algae. ये आपके किस लिए आते हैं, क्योंकि जो आपके कुछ ऑर्गेनिजम्स प्लांट पानी के ऊपर आपके ग्रो हो जाते हैं, जिनको हम क्या कहते हैं, एल्गी कहते हैं। Can you guess why algae are green in colour? क्या आप सोच सकते हैं कि जो आपकी एल्गी है वो कलर के अंदर ग्रीन ही क्यों होती है? They contain chlorophyll which gives them the green colour. इनके अंदर क्या होता है, क्लोरोफिल होता है जो इनको हरा कलर यहाँ पे दे देता है। Algae can also prepare their own food by the photosynthesis. और जो आपकी एल्गी होती है वो भी अपना खाना फोटोसिंथेसिस प्रोसेस के जरिए यहाँ पे बना सकती है। अब आगे कहता है synthesis of plant food other than the carbohydrates. अब आपको यहाँ पे कुछ बताएगा कि जो आपके प्लांट फूड कैसे कैसे होते हैं, आपके जो कार्बोहाइड्रेट से थोड़े अलग रहते हैं। तो चलो इसको भी यहाँ पे जान लेते हैं। अब इसमें बोलते हैं कि you have just learn that the plant synthesis carbohydrates through the process of photosynthesis. अब आपने इस बात को जान लिया कि जो आपके प्लांट है वो फोटोसिंथेसिस प्रोसेस के जरिए कार्बोहाइड्रेट बनाते हैं, अपना खाना बनाते हैं। The carbohydrates are made of carbon, hydrogen and oxygen. यहाँ पे बोलता है कि जो आपके कार्बोहाइड्रेट होते हैं उसके अंदर तीन चीज़ रहती है, कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन।
These are used to synthesize other component of the food as protein and fat. और ये क्या करते हैं, आपके और कंपोनेंट्स को बनाने में हेल्प करते हैं, जैसे आपका प्रोटीन हो गया, फैट हो गया। But protein are nitrogenous substance which contain nitrogen. जबकि जो आपका प्रोटीन होता है वो एक नाइट्रोजनस सब्सटेंस होता है और नाइट्रोजन की हेल्प से ही वो बन पाता है और उसके अंदर आपकी नाइट्रोजन भी यहाँ पे रहती है। From where do plant obtain nitrogen, तो आपके जो प्लांट होते हैं उनको नाइट्रोजन कहाँ से मिलती है? Recall the nitrogen in present abundance in the gaseous form in the air. आपको इस बात का तो पता है कि जो आपकी नाइट्रोजन है वो आपकी हवा के अंदर बहुत ज़्यादा मात्रा के अंदर यहाँ पे प्रेजेंट है। हमने सिक्स क्लास के अंदर इस बात को स्टडी किया था। However plants can not absorb nitrogen in this form, जबकि जो आपके प्लांट है वो इस चीज़ के अंदर आपके डायरेक्टली हवा के अंदर से तो नाइट्रोजन को नहीं ले सकते। Soil has certain bacteria that convert gaseous nitrogen into a usable form and release it into the soil. जबकि जो आपकी मिट्टी होती है उसके अंदर कुछ छोटे-छोटे बैक्टीरिया होते हैं, वो क्या करते हैं, हवा से हमारे नाइट्रोजन को लेते हैं और मिट्टी के अंदर क्या कर देते हैं, उसको कुछ यूजेबल फॉर्म में बना के, जो कि हमारे प्लांट के लिए अच्छी रहती है, छोड़ देते हैं, ठीक है। These are observe by the plants along with water, और उसको फिर बाद में हमारे प्लांट क्या कर लेते हैं, सोख लेते हैं। Also you might have seen farmers adding fertilizer rich in nitrogen to the soil. और आपने बहुत बार देखा होगा कि जो आपके किसान लोग होते हैं वो भी यही करते हैं कि वो आपके वो वाले खाद लेके आते हैं जिनके अंदर नाइट्रोजन की मात्रा ज़्यादा रहती है और उसको अपनी मिट्टी के अंदर ऐड कर देती हैं। In this way the plant fulfil their requirement of nitrogen, और इसी तरीके से जो आपके प्लांट होते हैं अपने नाइट्रोजन की रिक्वायरमेंट को फुलफिल कर लेते हैं along with the other consistence constitutes. Plant can then synthesis protein and vitamin, और इसी तरीके से जो आपके प्लांट हैं वो प्रोटीन भी बना पाते हैं, विटामिन भी बना पाते हैं। तो यार आज के पार्ट के अंदर इतना ही। अब नेक्स्ट पार्ट की वीडियो भी आप सभी के लिए जल्दी ही मिलेगी, तो यार चैनल को subscribe कर लीजिए तब तक आप उस वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक जरूर करना और अपने दोस्तों के साथ में शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलना, जैसे कि यार वो भी घर बैठे बैठे स्टडी कर पाएँ। तो आपसे मिलते हैं अगली वीडियो में जल्दी ही, तब तक के लिए दोस्तों बाय बाय।